नमस्कार साथियों, आप सभी का मेरे साथ मेरे YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। और जो चाहो वो पूछो श्रृंखला में आज हम आठवीं प्रश्नोत्तरी लेकर आ रहे हैं और इस आज आठवीं प्रश्नोत्तरी के माध्यम से बहुत ही बेहतरीन प्रश्नों का संग्रह मैं आपके लिए लेकर आया हूं। और इन प्रश्नों से आप देखना, जब आप कोई परीक्षा जिन बच्चों ने दी है उन लोगों को पता होगा, या जो देंगे तो भविष्य में आपको पता लगेगा जब आप कोई परीक्षा देंगे तो कि किस तरह से प्रश्न जो है बिल्कुल आपके इस प्रश्नोत्तरी में से आपको सेम टू सेम मिलने वाले हैं। ज़्यादातर मैं ये नहीं कह रहा कि पूरे के पूरे प्रश्न मिल जाएंगे, लेकिन मोस्टली प्रश्न आपको इस प्रश्नोत्तरी में आ, मिल जाएंगे, जिससे कि आपको प्रश्नों को हल करने में बहुत कम समय लगेगा। बहुत सारे बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पेपर में बहुत ज़्यादा समय लग जाता है और फिर वो क्या करते रहते हैं कि टाइम कम पड़ जाता है उनको, और फिर जब रिजल्ट आता है तो वो पास नहीं हो पाते। समस्या है बहुत सारे लोगों की, इनकी स्पीड नहीं बन पाती। और बच्चों की समस्या है कि सर जीके में तो जो है कि बड़ी दिक्कत आती है, प्रश्न ही बहुत लेंदी होता है और फिर उसको पढ़ के फिर समझ के फिर आंसर करना होता है, तो उसमें टाइम लगता है। ऐसा नहीं होगा आपके साथ। जब आप एक इन प्रश्नों को समझेंगे, इनको हल करने का तरीका सीखेंगे, तो आप देखना जब आप परीक्षा देंगे तो आपको बहुत कम समय में आप इन प्रश्नों का आंसर कर पाएंगे। चलिए दोस्तों, आज के इतिहास, प्राचीन भारतीय इतिहास की प्रश्नोत्तरी आठ में मैं पुनः आपका स्वागत करूंगा और इन प्रश्नों को देखते हैं कि किस तरह के प्रश्न जो है वो परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। चलिए देखिए, पहला प्रश्न यहां दिया हुआ है और इस पहले प्रश्न को आप आराम से देख लीजिए कि निम्न कथनों में से कौन सा कथन जो है वो सही है। प्रश्न देख लीजिए आराम से और प्रश्न देख करके आंसर करें, कौन सा कथन सही है। पहला है 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था। दूसरा है तक्षशिला के शासक आम्भीक ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया था। और तीसरा है 332 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हो गई थी। ये तीन कथन यहाँ पे दिए हुए हैं और इन तीन कथनों में से आपको चूज करना है, कूट देखने हैं कि कौन-कौन से सही हैं। पहला कूट है कि सभी सही हैं, दूसरा है कि केवल एक और तीन सही हैं, तीसरा है कि एक और दो सही हैं और चौथा है केवल दो और तीन सही हैं। इनमें से देख लीजिए और जल्दी से जल्दी आंसर करिए। सबसे पहले आपका आंसर मेरे पास उपलब्ध होना चाहिए। आ, मैं यहाँ पे वेट कर रहा हूं, आप फटाफट आंसर करिए। प्रश्न अच्छे से पढ़ना और फिर आंसर करना। निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है? 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया था, तक्षशिला के शासक आम्भीक ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया था, और तीसरा है 332 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हो गई थी। इन तीनों में से चूज करना है।
देख लीजिए, पहला ऑप्शन जो यहाँ पे है, पहला जो कथन है वो देख लीजिए कि 326 ईसा पूर्व में सिकंदर ने भारत पर आक्रमण किया, जो बिल्कुल सही है, तो पहला सही हो जाता है। दूसरा है सिकंदर तक्षशिला के शासक आम्भीक ने सिकंदर और उसकी सेना का स्वागत किया था, तो ये भी बिल्कुल करेक्ट है। तीसरा है 332 ईसा पूर्व में सिकंदर की मृत्यु हो गई थी, तो नहीं, 332 में कहां होगी, जब 326 ईसा पूर्व में तो वो भारत पर आक्रमण कर रहा है, तो उसके बाद उसकी मृत्यु हुई। और उसकी मृत्यु कब हुई थी? उसकी मृत्यु हुई थी 323 ईसा पूर्व में। कब हुई थी? 323 ईसा पूर्व में। इसलिए तीसरा वाला जो है ये गलत है, तो इसका आंसर हो जाएगा 1 और 2 सही है केवल, ठीक है। तो इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा वो आपके होगा सी, ठीक है, जो सी है वो इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न यहां पे देखते हैं। दूसरा प्रश्न है कि झेलम और चिनाब के विस्तृत राज्य का शासक कौन था? झेलम और चिनाब नदी के विस्तृत राज्य का शासक कौन था? आराम से देख लीजिए प्रश्न को और उत्तर दीजिए, बहुत ही आसान है और मुझे उम्मीद है कि इस प्रश्न का तो सभी बच्चे सही आंसर करेंगे कि झेलम और चिनाब, ये दो नदियां हैं, झेलम और चिनाब। इस तरह से ये झेलम आ रही है और इस तरह से ये चिनाब आ रही है, ये दोनों मिलती हैं। तो इन दोनों के बीच का जो राज्य था वो किसके पास था? सिकंदर महान के पास था, डेरियस के पास था, पोरस के पास था या चंद्रगुप्त मौर्य के पास था? आराम से देख लीजिए और आंसर करें। चलिए, इसका जो सही आंसर है वो है पौरस, क्योंकि पौरस या पुरु जो राजा था इसका राज्य झेलम और चिनाब नदियों के बीच था, जिसे वर्तमान में पंजाब का हम एक हिस्सा कह सकते हैं। यहां पे इस पौरस ने इस सिकंदर के साथ एक लड़ाई लड़ी थी झेलम नदी के किनारे, जिसको झेलम का युद्ध, वितस्ता का युद्ध या हाइडेस्पीज का युद्ध कहा गया था, ठीक है। तो पौरस इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। 326 ईसा पूर्व में यह लड़ाई हुई थी सिकंदर और पौरस के बीच। चलिए, ज्यादातर बच्चों ने इस प्रश्न का सही आंसर किया है। तीसरे प्रश्न को हम देख रहे हैं कि किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया था। देखिए बच्चों, प्रश्नों में सबसे पहला आपका जो काम है वो ये है कि आप इनको पहले पढ़ो, अच्छे से पढ़ो, समझो, थोड़ा सोचो कि कौन सा व्यक्ति कब आया था। ह्वेनसांग कब आया था, मेगास्थनीज कब आया था, इत्सिंग कब आया था, फाह्यान कब आया था। लगभग मैंने एक ह्वेनसांग को अभी नहीं पढ़ाया है, बाकी मैं सारे पढ़ा चुका हूं आपको। इनके आधार पे आप अनुमान लगा सकते हैं किस विदेशी यात्री ने भारत का दौरा सबसे पहले किया। तो यानी मैं प्राचीन तो आपको पढ़ा ही चुका हूं, तो यानी जो कोई पीछे वाला होगा वही तो नहीं पढ़ाया, तो जो मैंने पढ़ाया है उसमें से देख लीजिए कि सबसे पहले कौन आया था। तो यहां पे जो इसका आंसर होगा बच्चों वो होगा आपके मेगास्थनीज, क्योंकि ह्वेनसांग जो आएगा ये हर्षवर्धन के काल में आएगा, हर्ष के काल में आएगा, ठीक है। और ये कब आएगा? छह सौ उनतीस।
कब आएगा? छह सौ उनतीस में आएगा, ठीक है। थोड़ा सा पेन की मोटाई कम कर लेते हैं। कब आएगा भारत में? छह सौ उनतीस में आएगा। कौन? हेनसांग, ठीक है। दूसरा है मेगास्थनीज। तो मेगास्थनीज किसके समय आया? चंद्रगुप्त मौर्य के समय आया। चंद्रगुप्त मौर्य का टाइम क्या था? 322 बीसी। बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, बीसी यानी बिफोर क्राइस्ट, उसके टाइमिंग पे आया। तीसरा है इत्सिंग। इत्सिंग आया हेनसांग के बाद। और चौथा है फायान। फायान आया चंद्रगुप्त द्वितीय के समय, यानी ये लगभग दो, तीन सौ अट्ठानवे ईस्वी के आसपास आया था। तो सबसे पहला जो हुआ इसमें वो कौन हुआ? मेगास्थनीज हुआ। कौन हुआ? मेगास्थनीज, ठीक है। तो इस तीसरे वाले प्रश्न का जो सबसे करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा बी। चलिए इसी श्रृंखला में चौथा प्रश्न देखिए, बहुत अच्छे से समझिए और प्रश्न का आंसर करिए। ग्रहण मोक्षानुग्रह, देखो बेटा ये आसान प्रश्न नहीं है, मैं इसको बहुत अच्छे से समझाया था ग्रहण मोक्षानुग्रह, और एक और मैंने नीति बताई थी वो थी प्रसवोद्धरण। तो दो नीतियां थी, एक राजा था जिसने ग्रहण मोक्षानुग्रह और प्रसवोद्धरण की नीति अपनाई थी। तो वो यहां पे देख लीजिए कि किस राजा ने अपनाई थी, मैंने आपको बताया था। और थोड़ा सा मैं आपको हिंट यहां देना चाहूंगा कि ग्रहण मोक्षानुग्रह की जो नीति इसने अपनाई थी वो अपनाई थी दक्षिण भारतीय राजवंशों के लिए, और प्रसवोद्धरण की जो नीति अपनाई थी वो अपनाई थी उत्तर भारतीय राजवंशों के लिए, उत्तर भारत के या आर्यवर्त के राजाओं के लिए अपनाई थी। तो यहाँ पे अब आपको एक हिंट मिली है, अब आप आंसर कर सकते हैं। ग्रहण मोक्षानुग्रह की नीति किसने अपनाई थी? समुद्रगुप्त ने, चंद्रगुप्त प्रथम ने, चंद्रगुप्त द्वितीय ने या स्कंदगुप्त ने? तो इसका सबसे करेक्ट जो आंसर होगा वो होगा समुद्रगुप्त, क्योंकि समुद्रगुप्त ने दक्षिण भारत के जब 12 राजाओं के संघ को हराया था तो उसने दक्षिण भारत के राजाओं से केवल भेंट उपहार लेकर ही वो खुश रहा था, उनको समूल उनका नाश नहीं किया। लेकिन अगर उत्तर भारत की मैं बात करूं तो उत्तर भारत के संबंध में इसका यह नीति नहीं थी। उत्तर भारत के संबंध में समुद्रगुप्त ने क्या किया था, पूरे भारत को कंट्रोल किया और जो राजवंश थे उनको उखाड़ फेंका था, तो वो थी प्रसवोद्धरण की नीति, ठीक है। चलिए चौथे प्रश्न का आंसर सबने लगभग सही दिया है, ठीक दिया है, कुछ के गलत भी हैं। चलिए अगला प्रश्न आप देख लीजिए कि सती प्रथा का प्रथम उल्लेख हुआ है। तो सती प्रथा भारत में कुप्रथा थी जिसे अठारह सौ उनतीस में लॉर्ड विलियम बेंटिक ने प्रतिबंधित किया था। लेकिन प्राचीन भारत में यह प्रथा शुरुआत कहां से होती है इस प्रथा की, इसका संबंधित जो अभिलेख है वो कहां से मिला था? और मैं आपको थोड़ी सी हिंट देना चाहूंगा कि एक राजा था भानुगुप्त, और भानुगुप्त के टाइम पे हूणों का आक्रमण हुआ था और उसका एक सेनापति था जिसका नाम था गोपराज। इस गोपराज ये लड़ते हुए वीरगति को प्राप्त हुआ था, तो इसकी रानी जो थी वो पहली सती होने वाली महिला थी, ठीक है। तो यानी मैं इतना भी हिंट दूंगा कि ये गुप्तों के समय की बात है और गुप्त राजा भानुगुप्त जो था मगध में उस टाइम नरसिंह गुप्त शासन कर रहा था और मालवा में उस टाइम पे भानुगुप्त शासन कर रहा था। तब गोपराज नाम का जो सेनापति था उसकी जो बीवी थी, उसकी जो पत्नी थी, उसने वो पहली सती होने वाली महिलाओं में एक थी। और इसका उल्लेख जो मिलता है वो कौन से अभिलेख में मिलता है, तो इसका सबसे सटीक आंसर देख लीजिए, यहाँ देख लो आप आराम से। एक है भीतरी अभिलेख, तो भीतरी उत्तर प्रदेश में है तो ये मालवा में पड़ता नहीं है। दूसरा है गढ़वा, ये भी यूपी में है तो ये भी मालवा मालवा में नहीं पड़ता। तीसरा है एरण, एरण कहां पर है? सागर जिला मध्य प्रदेश, तो ये मालवा में पड़ता है। और चौथा है मथुरा, तो ये भी उत्तर प्रदेश में है, ये भी नहीं पड़ता। तो इसलिए सीधा सीधा आंसर सीधे सी कर देना है, ठीक है। तो आपको थोड़ा सा ये चीज देखनी है कि कौन सा जगह मालवा में पड़ती है, ठीक है। तो सती प्रथा का पहला उल्लेख एरण अभिलेख है, और ये एरण अभिलेख किसका है? भानुगुप्त का। और भानुगुप्त के टाइम पे गोपराज की पत्नी सही जो है सती हुई थी, ठीक है। और इसका उल्लेख एरण अभिलेख में किया गया है। तो एरण अभिलेख कब का है? तो एरण अभिलेख का टाइमिंग अगर आपसे पूछे तो 510 ईस्वी का है, ठीक है। 510 ईस्वी इसका टाइमिंग रहा था। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं। छठवां प्रश्न है कि मेहरौली दिल्ली के कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में स्थित लौह स्तंभ किसकी स्मृति में है? मेहरौली कहां पर है? मेहरौली या मेहरावली, वराहमिहिर ने यहाँ पे एक वैधशाला बनवाई थी दिल्ली में, जिसे मिहिर वराहमिहिर के नाम से मिहिरावली नाम दिया गया, तो वो बाद में मेहरौली पड़ गया, जो दिल्ली में है। वहां पर एक मस्जिद है कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद, जो भारत की पहली मस्जिद मानी जाती है। और इस मस्जिद का निर्माण जो कराया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने कराया था। और ऐसा मान्यता है कि 27 हिंदू व जैन मंदिरों को तोड़ करके इस कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का निर्माण करवाया गया था। आज भी इसके जो हिंदू और जैन स्ट्रक्चर जो है यहाँ इसमें देखने को आपको मिल जाएंगे। तो यहाँ पर एक लौह स्तंभ है, तो उस लौह स्तंभ जो है वो किसकी स्मृति में है? तो ऑप्शन देख लीजिए, पहला है अशोक, दूसरा है चंद्र, तीसरा है हर्ष और चौथा है अनंगपाल तोमर। आराम से देख लें और आंसर करें। इस लौह स्तंभ के बारे में थोड़ा सा बताना चाहूंगा कि ये लौह स्तंभ 22 फीट ऊंचा है और ये जो लौह स्तंभ है इसकी जो वेट है वो 6000 किलोग्राम है इसका वेट, यानी 6 टन इसका वेट है और आज तक इसमें जंग लगने नहीं पाई है। और इस लौह स्तंभ का जो निर्माण कराया था वो राजा था चंद्रगुप्त द्वितीय, ठीक है। ये गुप्त वंश का शासक था जिसका टाइमिंग रहा था 375 से 415 ईस्वी, ठीक है। उसने इस लौह स्तंभ का उसके टाइम पे निर्माण हुआ था और उसमें नाम मिलता है चंद्र का, और उल्लेख मिलता है कि ये इस ऐसे राजा ने बनवाया था जिसने कामरूप और आपके पुंड्रवर्धन और सारे जो है गंगा की पांच धाराओं तक के क्षेत्रों को जीत लिया था, पूरे दक्षिण भारत पर भी उसने अधिकार कर लिया था। तो इस तरह का उसका उसके बारे में जो विशेषताएं हैं वो बताई गई हैं इसमें, ठीक है। तो आपको इतना याद रखना है कि मेहरौली में कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद के प्रांगण में जो लौह स्तंभ है वो चंद्रगुप्त द्वितीय का है, जिसे विक्रमादित्य के सरनेम के साथ जाना जाता था। चलिए अगला हम प्रश्न देख रहे हैं सातवां।
सातवां प्रश्न है कि निम्नलिखित गुप्त शासकों का क्रमानुसार शासनानुक्रम सही है। तो यहाँ पे गुप्त शासकों के नाम दिए गए हैं और इनमें आपको यूँ देखना है कि कौन सा जो ऑप्शन है वो ऐसा है जिसमें शासन काल के अनुरूप जो है राजाओं के नाम दिए गए हैं। पहला है समुद्रगुप्त, कुमारगुप्त, कुमारगुप्त द्वितीय, स्कंदगुप्त और चंद्रगुप्त प्रथम। यहाँ पे पूरे आपको चारों ऑप्शंस को पढ़ लो, पढ़ने के बाद आंसर करना है। सबसे पहले यहाँ पे आपको इतना आना चाहिए कि पहले कौन राजा हुआ था। जब मैंने आपको गुप्त डायनेस्टी पढ़ाई थी, छह लेक्चर्स में अपलोड कर चुका हूं उस पर गुप्त डायनेस्टी से संबंधित। तो जब गुप्त डायनेस्टी मैंने आपको पढ़ाई थी तो उसमें मैंने यहाँ पे आपको राजाओं का जो है पूरा का पूरा कालक्रम, ठीक है, कौन किसका बेटा था, कौन किसका पिता था, वो सारा मैंने आपको समझाया था। थोड़ा सा मैं यहाँ पे और बताना चाहूंगा कि सबसे पहले इस राजवंश में श्रीगुप्त, फिर घटोत्कच, फिर चंद्रगुप्त प्रथम हुआ था। चंद्रगुप्त प्रथम का बेटा समुद्रगुप्त था, समुद्रगुप्त का बेटा चंद्रगुप्त द्वितीय था, उसका बेटा कुमारगुप्त प्रथम था, उसका बेटा स्कंदगुप्त था, ठीक है। अब यहाँ इतनी सारी चीजें मैंने आपको बता दी हैं, तो अब आप इसका आंसर निकाल सकते हैं। देख लीजिए, यहाँ पे पहला है समुद्रगुप्त, उसके बाद कुमारगुप्त प्रथम और चंद्रगुप्त प्रथम लास्ट में दे रखा है। तो चंद्रगुप्त प्रथम जो था वो समुद्रगुप्त का पिता था, तो लास्ट में तो हो ही नहीं सकता, तो इसलिए पहला ऑप्शन इसका गलत हो गया। दूसरा है चंद्रगुप्त प्रथम, फिर चंद्रगुप्त द्वितीय और समुद्रगुप्त आ गया बाद में। तो समुद्रगुप्त का बेटा था चंद्रगुप्त द्वितीय, तो इसलिए ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा क्योंकि इसमें समुद्रगुप्त के बाद आना चाहिए था चंद्रगुप्त द्वितीय। तीसरा है समुद्रगुप्त फिर चंद्रगुप्त प्रथम। मैंने आपको बताया कि चंद्रगुप्त प्रथम का बेटा समुद्रगुप्त है और समुद्रगुप्त का बेटा चंद्रगुप्त द्वितीय है, तो इसलिए ये तीसरा ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। चौथा है चंद्रगुप्त प्रथम, उसका बेटा समुद्रगुप्त, ये बिल्कुल सही है। समुद्रगुप्त का बेटा चंद्रगुप्त द्वितीय, ये बिल्कुल सही है। चंद्रगुप्त द्वितीय का बेटा कुमारगुप्त प्रथम है, बिल्कुल सही है, और उसका बेटा स्कंदगुप्त है, ये बिल्कुल करेक्ट है। इसलिए इस प्रश्न का जो सबसे सटीक आंसर है वो है ऑप्शन डी, ठीक है। इनका अगर टाइमिंग भी मैं आपको बताना चाहूं तो चंद्रगुप्त प्रथम का जो टाइमिंग रहा था वो 319 बीस से स्टार्ट होता है, 335 से 350 तक जाता है। दूसरा है समुद्रगुप्त, जिसका टाइमिंग 335 से 350 से स्टार्ट होता है और 375 तक जाता है। तीसरा है चंद्रगुप्त द्वितीय, जिसका टाइमिंग 375 से 415 तक जाता है, और कुमारगुप्त फर्स्ट का जो टाइमिंग रहा है वो 415 से 455 तक रहा है, और उसके बाद स्कंदगुप्त 455 से 467 तक शासक रहा था, ठीक है। इस तरह से ये सातवें प्रश्न का हमने हल किया है। आठवां प्रश्न बहुत ही अच्छा प्रश्न है, देखिए कि व्यापक सैन्य विजय अभियान के कारण स्मिथ ने किसे भारत का नेपोलियन कहा था? मुझे लगता है कि इस प्रश्न का आंसर सभी बच्चे बिल्कुल करेक्ट करेंगे। फिर भी आपको प्रश्न में एक चीज देखनी है कि भारत का नेपोलियन किसने कहा है, स्मिथ ने कहा है, तो आपको यह प्रश्न भी दोहरा के पूछा जा सकता है, इस प्रश्न को उल्टा घुमा के पूछ सकता है। चलिए आप आंसर तो करें कि व्यापक सैन्य विजय अभियान के कारण स्मिथ ने किसे भारत का नेपोलियन कहा है।
और मुझे उम्मीद है सभी करेक्ट करेंगे और सभी के आंसर लगभग सही आ रहे हैं और इसका आंसर जो होता है वो सी हो जाएगा, ठीक है, समुद्रगुप्त, ठीक है। समुद्रगुप्त को ही भारत का नेपोलियन कहा जाता था क्योंकि इसने भारत के बहुत बड़े क्षेत्र पर विजय प्राप्त की थी, ठीक है। चलिए आठ प्रश्न हमने पढ़ लिए हैं। नवा प्रश्न यहाँ पे देखेंगे। नवा प्रश्न है सर्वराजोच्छेता यानी सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाला की उपाधि किसने धारण की थी? क्या चंद्रगुप्त प्रथम ने की थी, क्या चंद्रगुप्त द्वितीय ने की थी, क्या समुद्रगुप्त ने की थी या स्कंदगुप्त ने की थी? चलो आंसर करो और बताओ कि सर्वराजोच्छेता, ये मैंने बताया था कि सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाला ऐसा राजा कौन था, तो ये चीज आपको पता होना चाहिए। सभी राजाओं को उखाड़ फेंकने वाला अगर कोई शासक था तो वो था समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त ने ही सभी राजाओं को जीता था, उत्तर भारत और दक्षिण भारत के राजाओं के संघों को हराया था। पहले संघ में तीन राजाओं को हराया जो आर्यवर्त का प्रथम युद्ध जाना जाता है। दूसरे युद्ध में दक्षिणापथ के बारह राजाओं को हराया जिसे दक्षिणापथ का युद्ध कहा जाता है। और फिर तीसरा बड़ा एक युद्ध पड़ा, उस युद्ध हुआ उसका, जिसमें उसने दक्ष उत्तर भारत के नौ राजाओं के संघ को हराया था। इसके अलावा इसने अपने पूरे जीवन में सौ युद्ध लड़े, इसलिए इसे जो प्रयाग प्रशस्ति है वो इसे सौ युद्धों का विजेता कहती है, समुद्रगुप्त को, ठीक है। और इसे ही भारत का नेपोलियन, इसके अलावा लिच्छवी दौहित्र, अप्रतिरथ, ये बहुत सारे टाइटल इसको मिले थे, जिनमें से एक टाइटल है सर्वराजोच्छेता, ठीक है। तो सर्वराजोच्छेता कौन हो गया? समुद्रगुप्त। चलिए अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित पर विचार करें और सही को चुनें, ठीक है। प्रश्न देख लीजिए और इसका आंसर करिए। प्रश्न है कि निम्नलिखित पर विचार करें और इसका सही को चुना है, चुनाव आपको करना है। पहला है कि हूण जो भारत आए थे वे मध्य एशिया की दुर्लभ प्रजाति में से एक थे। दूसरा है स्कंदगुप्त के शासनकाल में हूणों ने पहली बार भारत पर हमला किया था। तो यहाँ पे देखना है कि पहला ऑप्शन है कि हूण भारत में आए थे यानी मध्य एशिया से आए थे, तो दुर्लभ प्रजाति थी। दूसरा है स्कंदगुप्त के शासनकाल में हूणों ने पहली बार भारत पर हमला किया था, ठीक है। ये दोनों देख लीजिए और इसका आंसर करें फटाफट। I am wait. देखिए बट बेटा इसका जो आंसर होगा वो होगा दोनों सही, ठीक है। पहला यानी ये भारत आए थे, मध्य एशिया की दुर्लभ प्रजाति में से एक थे और वहां से निकलकर ये यहां आए थे, ठीक है। दूसरा है कि स्कंदगुप्त के शासनकाल में उन्होंने पहली बार भारत पर हमला किया था, तो ये भी बिल्कुल सही है और स्कंदगुप्त ने इनको पराजित भी किया था, ठीक है। तो ये दोनों इसके जो है बिल्कुल सही हो जाएंगे, यानी ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला हम प्रश्न देख रहे हैं, ग्यारहवां प्रश्न पे पहुंच चुके हैं हम। और ग्यारहवां प्रश्न है कि एक तरफ सूची दी गई है जिसमें राज्य हैं और दूसरी तरफ उनकी राजधानी दी हुई है। तो मैंने आपको ये चारों राजवंश मैंने पढ़ा दिए हैं और चारों राजवंशों की राजधानी भी मैंने आपको बताई थी। तो यहाँ पे आराम से देख लीजिए कि कौन से की राज, राजधानी सही है और कौन से वाले की गलत है। पहला है वाकाटक, वाकाटकों की राजधानी प्रवरपुर।
दूसरा है मैत्रक, जिनकी राजधानी भरूच, तीसरी है कदम्ब, जिनकी राजधानी वैजंती या बनवासी, और चौथे हैं सात, सातवाहन, जिनकी राजधानी थी प्रतिष्ठान। तो इन चारों में से देख लीजिए कि कौन सा गलत है। एक ऑप्शन इसमें गलत है, बाकी तीन सही हैं। आराम से देखिए, चारों ही राजवंश में पढ़ा चुका हूं और अगर ये आप नहीं सही कर पा रहे हैं तो आपको अभी और पढ़ने की आवश्यकता है। जो वीडियो लेक्चर्स मैंने डाले हुए हैं उनको दोबारा देख लीजिए, आप हिस्ट्री की प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। वहां पे आपको पूरी हिस्ट्री की जो है, Indian History की जो है प्लेलिस्ट में वो क्रम से आपको मिल जाएंगे। चलिए, इस प्रश्न का हल है। देखें यहाँ पे वाकाटकों की राजधानी प्रवरपुर थी, जिसे किसने बनवाया था? प्रवरसेन द्वितीय ने बनाया था, ठीक है। प्रवरसेन द्वितीय, जिसे दामोदर सेन पहले उसका नाम था, बाद में उसने प्रवरसेन की उपाधि धारण की थी, तो प्रवरसेन द्वितीय ने प्रवरपुर को राजधानी बनाया। उससे पहले नंदीवर्धन इनकी राजधानी हुआ करती थी। दूसरा है मैत्रक, तो मैत्रकों का शासन कहाँ था? बल्लभी पर, तो उनकी राजधानी भी कौन सी थी? बल्लभी, भरूच नहीं थी, ठीक है। क्या थी इनकी राजधानी मैत्रकों की? बल्लभी, तो ये इसका आंसर गलत है, ठीक है। तीसरा देखिए कदम्ब, कदम राजवंश दक्षिण भारत में था, जिसे कुंतल राज्य भी कहते थे, और इनकी राजधानी बैजंती या बनवासी हुआ करती थी, ठीक है। चौथा है सातवाहन, तो सातवाहनों की राजधानी प्रतिष्ठान या पैठन हुआ करती थी, बिल्कुल करेक्ट है। यानी इस प्रश्न का जो सबसे सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, यानी मैत्रकों की राजधानी भरूच नहीं थी। क्या थी इनकी राजधानी मैत्रकों की? बल्लभी। बल्लभी के मैत्रक, इनका टाइटल ही बल्लभी के मैत्रक है, तो इनकी राजधानी बल्लभी थी, जो कहां पर है? गुजरात में, ठीक है। चलिए अगला है प्रश्न बारहवां, और बहुत ही अच्छा प्रश्न है कि किस ग्रीक राजदूत ने विष्णु के सम्मान में स्तंभ बनवाया था? ग्रीक राजदूत यानी यूनानी राजदूत कोई भारत आया था या यवन राजदूत भारत आया था और उसने विष्णु के सम्मान में एक स्तंभ बनवाया था, और उस स्तंभ का नाम था विष्णु स्तंभ, विष्णु स्तंभ या गरुड़ स्तंभ उसको कहा जाता है। और इस गरुड़ स्तंभ को मैं इतना भी हिंट आपको दे रहा हूं कि यह बनवाया गया था विदिशा में। कहां पे बनवाया था? विदिशा, मध्य प्रदेश में विष्णु मंदिर के सामने इसको बनवाया था। विष्णु ध्वज को लगवाया गया था या गरुड़ ध्वज को लगवाया गया था। एक ग्रीक राजदूत था जो आपके यवन शासक के दरबार से कहाँ आया था? भारत आया था, ठीक है। तो ये घटना है पुष्यमित्र शुंग की, और पुष्यमित्र शुंग के समय हेलियोडोरस, ठीक है, हेलियोडोरस, सॉरी पुष्यमित्र शुंग नहीं, भागवत, भागवत या भागभद्र, ये एक राजा हुआ था जो शुंग वंश का शासक था। उसके समय हेलियोडोरस जो एक राजदूत था यूनानी, वो भारत आया और उसने विदिशा में एक गरुड़ स्तंभ बनवाया था और इसने खुद ने भी भागवत धर्म को अपनाया था, ठीक है। शुंग वंश के राजा का नाम भी भागवत या भागभद्र था, ठीक है। तो बारहवें प्रश्न का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी यानी हेलियोडोरस। चलिए अगला है, अगला हम प्रश्न देखते हैं तेरहवा। तेरहवा प्रश्न है, किस सातवाहन राजा ने शक राजाओं से मालवा को वापस जीता था? ठीक है, शक राजाओं से मालवा को वापस जीता था। बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि किस सातवाहन राजा ने शक राजाओं से मालवा को वापस जीता था, यह आपको सेलेक्ट करना है। क्या गौतमीपुत्र सातकर्णी ने जीता था, क्या सातकर्णी प्रथम ने जीता था, क्या हाल ने जीता था, या सिमुक ने जीता था? तो यहाँ पे इसमें आपको आंसर करना है कि मालवा में शकों को किसने हराया था, यह चीज आपको बतानी है।
देख लीजिए आराम से। तो पहला है गौतमीपुत्र सातकर्णी, दूसरा है सातकर्णी प्रथम। तो इनका अगर मैं क्रम से आपको एक बताऊं तो सबसे पहला राजा इनमें सिमुक हुआ था, जो सातवाहन डायनेस्टी का संस्थापक भी था, और सिमुक इनका संस्थापक था। और उस टाइम उत्तर भारत में जो शासन करते थे वो आपके शुंग और कण्व राजवंश शासन करता था। तो सिमुक उस टाइम इसने उनका सामंत हुआ करता था और बाद में इसने इस साम्राज्य की स्थापना की थी, सातवाहन साम्राज्य की। तो ये सब मालवा पर इसने शक वकों को नहीं हराया, शक अभी बाद में आएंगे। प्रथम शताब्दी ईसा पूर्व में शक हमारे भारत में एंट्री मारेंगे। और अब यहाँ पे दूसरा है हाल। तो हाल एक ऐसा राजा था जो संगीत प्रेमी था और इसने एक एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम था गाथा सप्तशती। गाथा सप्तशती जो प्राकृत भाषा में लिखा था। इसकी रानी मलयवती भी विद्वती विदुषी थी और इसके दरबार में सर्वबर्मन रहा करते थे और गुणाढ्य नामक विद्वान रहा करते थे। तीसरा था सातकर्णी प्रथम। तो सातकर्णी प्रथम तो एक विजेता रहा था जिसने दो अश्वमेघ और एक राजसूय यज्ञ भी किया था। तो एक विजेता शासक रहा था और इसे इसकी एक उपाधि थी दक्षिणा पथपति, यानी दक्षिणापथ का स्वामी। और इसके कंट्रोल में मालवा भी था। लेकिन सातकर्णी प्रथम जो है इसके टाइम शक भारत में नहीं आए थे, ठीक है। शक भारत में आए भी थे तो वो केवल पश्चिमोत्तर भारत में थे और मालवा में शकों का अधिकार नहीं था। मालवा पर जो शकों का अधिकार होगा, मथुरा पर जो शकों का अधिकार होगा, वो परिवर्तित काल में होगा और प्रथम शताब्दी में होगा। और प्रथम शताब्दी का जो राजा था वो था गौतमी पुत्र सातकर्णी। और इस गौतमी पुत्र सातकर्णी ने नहपान जो था क्षहरात वंश का, उस नहपान नामक शासक को हराया था और इस गौतमी पुत्र सातकर्णी ने शक राजाओं से मालवा को जीता था, ठीक है। तो इसका जो बिल्कुल करेक्ट आंसर आपके हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, नहपान हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला हम प्रश्न देखते हैं, चौदहवां प्रश्न है। और चौदहवां प्रश्न हमसे क्या कह रहा है कि दारा या डेरियस फर्स्ट के बारे में सही नहीं है। तो एक हकामनी वंश का शासक था, ईरान का एक शासक था दारा फर्स्ट या डेरियस फर्स्ट, जो पहली बार भारत के बड़े क्षेत्र को जीतता है, उस पर कंट्रोल करता है और भारत में बहुत सारे अभिलेख लगवाता है। और इसी दारा फर्स्ट से प्रेरित होकर माना जाता है कि अशोक ने बाद में अभिलेख लगवाए थे, ठीक है। तो दारा या डेरियस फर्स्ट के बारे में कौन सा सही है? इसने गांधार को विजित कर बीसवां प्रांत बनाया था। बेहिस्तून, पर्सिपोलिस और नक्शे रुस्तम इसके अभिलेख हैं। तीसरा यूनानी सेनापति स्काइलेक्स इसका सेनापति था। और चौथा है यह भारत में अंतिम ईरानी शासक था। मैंने ये अच्छे से पढ़ाया था, हकामनी वंश पे एक पूरा लेक्चर डाला था जिसमें मैंने आपको साइरस को भी बताया था, दारा को भी बताया था, दारा प्रथम को भी, दारा तृतीय को भी, जरेक्सीज को भी बताया था, ठीक है। ये सारे लोगों को मैंने सारे शासकों को बताया था। तो इसमें जो दारा प्रथम था इसने गांधार को जीता था और बीसवां प्रांत बताया था, ये बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। दूसरा है कि बेहिस्तून, पर्सिपोलिस और नक्शे रुस्तम इसके अभिलेख थे, तो ये भी बिल्कुल सही है। तीसरा इसका यूनानी सेनापति स्काइलेक्स था, तो बिल्कुल सही है। ये स्काइलेक्स ही वह व्यक्ति था जिसने मकरान तट से, जो मकरान तट है कहां पर पड़ता है, पाकिस्तान में और ईरान के पास पड़ता है, तो उस मकरान तट से एक रास्ता, समुद्री रास्ता इसने खोजा था स्काइलेक्स ने। और चौथा है कि यह अंतिम ईरानी शासक था, तो ये बिल्कुल गलत है क्योंकि अंतिम ईरानी शासक दारा प्रथम नहीं, दारा तृतीय था, डेरियस थर्ड था, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो ऑप्शन डी।
जो है ये सही नहीं है, तो यही इसका आंसर हो जाएगा। चलिए पंद्रहवां प्रश्न देख लीजिए। पंद्रहवां प्रश्न है कि अशोक के काल में किस देश के राजा ने उसके समान देवनाम प्रिय की उपाधि ग्रहण की? पहला है मिस्र का राजा टॉलमी, दूसरा है एपिरस का मक, सीरिया का एंटीगोनस या एंटियोकस, और चौथा है श्रीलंका का तिस। अशोक के काल में किस देश के राजा ने उसके समान देवनाम प्रिय की उपाधि धारण की थी? अशोक की प्रिय, अशोक की जो उपाधि मिलती है वो देवनाम प्रिय, प्रियदर्शी या देवनाम प्रिय दस्सी, ये इसका टाइटल मिलता है अशोक का। तो ऐसा कौन सा राजा था जो इस अशोक से प्रभावित हुआ और बौद्ध बन गया, और बौद्ध बनने के बाद अशोक जैसा ही नाम उसने अपने नाम के आगे लगाया? तो वह राजा हुआ करता था दोस्तों श्रीलंका का राजा तिस। कौन था? श्रीलंका का राजा तिस। और अशोक ने यहां पर अपने बेटे महेंद्र और अपनी बेटी संघमित्रा को भेजा था इस श्रीलंका के राजा तिस को बौद्ध धर्म में कन्वर्ट करने के लिए। तो बाद में अशोक से प्रभावित हुआ और इसने देवनाम प्रिय तिस अपना नाम रख लिया था। ठीक है, चलिए सोलहवां प्रश्न यहाँ देख रहे हैं। सोलहवां प्रश्न है कि निम्न में से कौन सा युग्म चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में शामिल नहीं था? युग्म यानी कि जोड़ा, कौन सा जोड़ा चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्नों में शामिल नहीं था, यह आपको सेलेक्ट करना है। देख लीजिए नवरत्न, मैंने आपको नवरत्न पढ़ाए थे और भारत का पहला राजा चंद्रगुप्त द्वितीय था जिसके दरबार में नवरत्न हुआ करते थे। इसी को विक्रमादित्य के नाम से भी, विक्रमांक के नाम से भी, अजीत विक्रम के नाम से, देव देवगुप्त, देवश्री, ठीक है, ये बहुत सारे नाम थे, देवराज, सकारी, बहुत सारे नाम जाना जाता था चंद्रगुप्त द्वितीय, और इसके दरबार में नवरत्न होते थे। तो इनमें से कौन सा जो युग्म है वो शामिल नहीं है? पहला है पर्णदत्त और चक्रपालित, दूसरा है धन्वंतरी और वररुचि, तीसरा है शंकु और बेताल भट्ट, और चौथा है वराहमिहिर और आपके अरशियन। ये यहाँ पे अमर सिंह है, ये अमर सिंह, और ये गलती से टाइप हो गया, ये अमर सिंह है, अमर सिंह, ठीक है, इसको अरशियन नहीं पढ़ें, अमर सिंह पढ़ें, ये गलती से जो है मिस्टेक हो गया, टाइपिंग प्रॉब्लम है। तो यहाँ पे देख लीजिए, इसमें पर्णदत्त और चक्रपालित जो हैं ये इसका जो नवरत्न थे उसमें शामिल नहीं थे, क्योंकि पर्णदत्त जो, जो था ये कौन था? ये स्कंदगुप्त, जब हम पढ़ेंगे तो स्कंदगुप्त के टाइम उसका सौराष्ट्र का गवर्नर था, काठियावाड़ का गवर्नर था, ठीक है। और उस स्कंदगुप्त के टाइम पे ही पर्णदत्त ने अपने बेटे चक्रपालित को गिरनार का, जो गिरनार जगह थी उसका क्या बनाया था, आ, आ, उसका सर्वोच्च अधिकारी बनाया था, ठीक है। और इसी ने गिरनार झील का पुनरुद्धार भी कराया था चक्रपालित ने। तो ये समुद्र स्कंदगुप्त के टाइम के थे, यानी चंद्रगुप्त द्वितीय का बेटा कुमारगुप्त, उसका बेटा फिर स्कंदगुप्त, उसके टाइम के थे। तो यानी पहला ऑप्शन ही इसका आंसर हो जाएगा।
चलिए सत्रहवां प्रश्न देख लीजिए। सत्रहवां प्रश्न है कि गुप्त दरबार की राजभाषा क्या थी? राजभाषा समझते हैं आप? राजभाषा का मतलब है राज्य में बोली जाने वाली भाषा और उसको तो हम कहेंगे आम भाषा, ठीक है। जो राज्य में जो बोली जाने वाली भाषा होती है उसे आम भाषा कहेंगे। और राजभाषा वह होती है जिसमें राज कार्य किए जाते हैं। तो राज्य कार्य जिस भाषा में किए जाते हैं उसे राजभाषा कहा जाता है। जैसे वर्तमान में हमारी जो राजभाषा है वो कौन सी है? राजभाषा वर्तमान में कौन सी है? हिंदी। राष्ट्रभाषा नहीं है। अनुच्छेद 343 में हिंदी को भारत की राजभाषा घोषित किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे गुप्त दरबार की वो बात कर रहे हैं। गुप्त दरबार में कौन सी थी? तो वो थी संस्कृत। कौन सी थी? संस्कृत, ठीक है। तो गुप्त, गुप्तों की जो राजकीय भाषा थी वो संस्कृत हुआ करती थी। पाली और प्राकृत ये पुराने जमाने में रही थी। प्राकृत मौर्यों की राजकीय भाषा थी और पाली उस टाइम की आम भाषा थी। महात्मा बुद्ध ने पाली भाषा में ही अपने उपदेश दिए थे, जिसे मागधी भाषा भी कहा जाता था। और प्राकृत भाषा में जो उपदेश दिए गए थे वो किसने, किसके माध्यम से दिए गए थे? तो वो दिए थे महावीर स्वामी ने, ठीक है। और यहाँ पे जो हिंदी है, ये हिंदी तो बाद में जन्म लेगी, ये सातवीं आठवीं शताब्दी के बाद जन्म लेगी हिंदी, उससे पहले जो है संस्कृत हमारे देश में चलेगी, ठीक है। तो गुप्त दरबार की राजभाषा कौन सी थी? संस्कृत। चलिए अगले प्रश्न को देखिए, किस विदेशी आक्रमणकारी को भारत का अटेला, भारत का अटेला और विनाश का देवता कहा जाता है? तो ऐसा कौन सा विदेशी आक्रमणकारी है जिसे भारत का अटेला या विनाश का देवता कहा जाता है? देखिए कितने बड़े टाइटल इसको मिले हैं, यानी ये एक बहुत ही घृणित शासक रहा होगा जो इसको विनाश का देवता कहा, इसको भारत का अटेला कहा। अटेला कौन था? अटेला एक हूण आक्रमणकारी था, अश्वेत हूणों में से एक था, जिसने रोमन साम्राज्य को बहुत ज्यादा क्षति पहुंचाई थी, रोमन साम्राज्य को तहस नहस कर दिया था, ठीक है। तो उस जैसा भारत में ऐसा कौन व्यक्ति था जिसने भारत में तबाही मचा दी थी और भारत के बहुत सारे क्षेत्र में विनाश कर दिया था? तो वो विनाश का देवता या भारत का अटेला कौन था? चलिए ऑप्शन देख लीजिए, रुद्रदामन है, तोरमाण है, नहपान है या आपके मीरपुर। ये यहाँ पे मिस्टेक हो गई है, ये मिहिरकुल है, मिहिरकुल, ये मिहिरकुल पढ़ें आप, मिहिरकुल, ठीक है। रुद्रदामन, नह, तोरमाण, नहपान और मिहिरकुल, चौथा ऑप्शन मिहिरकुल है। और आराम से देख लीजिए और आंसर करिए, फटाफट करिए। रुद्रदामन था, तोरमाण था, नहपान था, मीरपुर था। तो रुद्रदामन के बारे में यदि बात करें तो रुद्रदामन तो संस्कृत का विद्वान था और शैव था, तो ये तो और रुद्रदामन जो था हमारे भारत का एक ऐसा राजा रहा था जो म्लेच्छ होते हुए भी, विदेशी आक्रमणकारी होते हुए भी यहाँ पर पूजनीय माना गया है इसको, ठीक है। दूसरा हुआ तोरमाण। तोरमाण एक विदेशी आक्रमणकारी था और इसने भी भारत में काफी विनाश किया था। तीसरा है नहपान। नहपान एक शक राजा था जिसका शासन आपके नासिक के आसपास के क्षेत्रों पर था और इसको पराजित कर दिया था सातकर्णी, गौतमीपुत्र सातकर्णी ने। और चौथा है मीरपुर यानी कि मिहिरकुल, ठीक है। तो ये मिहिरकुल ही ऐसा व्यक्ति था जिसे विनाश का देवता या भारत का अटिल्ला कहा जाता था, ठीक है। चलिए अगला हमारा प्रश्न है उन्नीसवां, तो ये है कि मालवा के किस शासक ने मिहिरकुल की शक्ति को नष्ट कर दिया था? बहुत अच्छा प्रश्न है कि मालवा के किस राजा ने मिहिरकुल की शक्ति को नष्ट कर दिया था। मिहिरकुल कौन था? भारत का अटिल्ला, विनाश का देवता। तो ये भारत में विनाश फैला रहा था और ऐसा कौन राजा था जिसने इस मिहिरकुल की शक्ति को नष्ट ही कर दिया था? पहला है नरसिंहगुप्त, दूसरा है यशोधर्मन, तीसरा भानुगुप्त और चौथा है ललितादित्य, ठीक है। चारों ऑप्शन देख लीजिए और इनका आंसर करें। थोड़ा सा मैं यहाँ पे बताऊंगा, ललितादित्य आपके सातवीं शताब्दी में एक शासक होगा, सातवीं आठवीं शताब्दी में, और ये कश्मीर का राजा होगा जिसे भारत का सिकंदर कहेंगे, और ये कैस्पियन सागर तक के क्षेत्रों पर विजय प्राप्त करेगा, ठीक है। तो ये तो बाद का है, तो ये तो आपके हो ही नहीं सकता। दूसरा देख लीजिए, दूसरा है भानुगुप्त। तो भानुगुप्त का 510 का एरण अभिलेख मिलता है और मिहिरकुल 515 के बाद शासक बनता है, यानी भानुगुप्त तो संभवतया इसके पिता मिहिरकुल के पिता तोरमाण से युद्ध करता हुआ ही मारा गया था, ठीक है। और तीसरा जो ऑप्शन है, बाकी जो ऑप्शन बचे वो दो बचे, नरसिंह गुप्त और यशोधर्मन। तो इनमें मालवा का राजा कौन था? यशोधर्मन था। नरसिंह गुप्त कहाँ का राजा था? मगध का राजा था, ठीक है। हालांकि पहली बार इन दोनों ने मिलकर के मिहिरकुल को पराजित किया था और जब इस मिहिरकुल को पराजित कर दिया था तो नरसिंह गुप्त के बाद यशोधर्मन जो है अपनी स्वतंत्रता घोषित कर देता है और मिहिरकुल भाग जाता है कश्मीर, ये कश्मीर पर कंट्रोल कर लेता है। तो यशोधर्मन क्या करता है, इस मिहिरकुल को कश्मीर से भी, कश्मीर में भी पराजित करता है और ये बहुत कमजोर हो जाता है और मिहिरकुल की पावर जो है खत्म हो जाती है, ठीक है। तो वो यशोधर्मन जो शासक था, औलिकर वंश का ये शासक था। कौन से वंश का शासक था? औलिकर, ठीक है, औलिकर वंश का शासक था यशोधर्मन। इसने मिहिरकुल को पराजित कर दिया और इसकी शक्ति को नष्ट कर दिया, ठीक है। अंतिम प्रश्न है आज की इस श्रृंखला में, अंतिम प्रश्न मैं आपको लेकर आया हूं और अंतिम प्रश्न देख लीजिए कि हूण आक्रमणकारी तोरमाण का भारत के किस हिस्से पर शासन नहीं था। हूणों पर मैं पूरा का पूरा एक लेक्चर डाला है, वल्लभी के मैत्रक और हूण राजवंश को लेकर के मैंने एक लेक्चर आपको अपलोड कर चुका हूं और उसमें मैंने हूणों को बहुत अच्छे से बताया था, तोरमाण को, मिहिरकुल को, ठीक है। इसके अलावा वल्लभी के मैत्रक वंश को भी बताया था जिनको हूणों का वंशज माना जाता है, ठीक है। तो हूण आक्रमणकारी तोरमाण का भारत के किस हिस्से पर शासन नहीं था? पहला है पंजाब, दूसरा है गांधार, तीसरा है मालवा और चौथा है मगध। तो इनमें से कौन से हिस्से पर शासन नहीं था? तो पहली बात है पंजाब। तो पंजाब तो बिल्कुल सही है कि पंजाब पर तो हूणों का अधिकार था ही था, तो इसमें तो आप कुछ मना भी नहीं कर सकते। और दूसरा गांधार, तो ये दो तो ऑप्शन बिल्कुल सही है, इन पर तो अधिकार था ही था। दूसरे है मालवा और मगध। तो तोरमाण जिस समय शासन कर रहा था तो मगध पर उस समय शासन कर रहा था नरसिंहगुप्त। तो नरसिंहगुप्त संभवतः पराजित हुआ हो तोरमाण से, और लेकिन उसका जो तोरमाण का अधिकार था वो मगध पर नहीं हो पाया था। लेकिन भानुगुप्त जो था उसे तोरमाण ने पराजित कर दिया था, जो उस समय मालवा का शासक था। और संभवतः तोरमाण का जो कब्जा है वो मालवा पर हो जाता है, क्योंकि मैंने आपको बताया था दो भाई थे, धन्य विष्णु और मातृ विष्णु, ठीक है। उनका जो अभिलेख मिला है ऐरण से, उस अभिलेख में जो है तोरमाण को, तोरमाण को उसने अपना अधिपति बताया है, ठीक है। तो इसे पता लगता है कि मालवा पर भी इसका अधिकार था। तो यानी नहीं कौन सा है, तो चौथा ऑप्शन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा वो है मगध, ठीक है। तो तोरमाण का किस हिस्से पर शासन नहीं था, तो वो मगध पर शासन नहीं था। चलिए दोस्तों, आज की श्रृंखला का समापन हम यहीं पर करेंगे। आप सभी की थोड़ी सी जिम्मेदारी बनती है कि आप सभी इस लेक्चर को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचाएं, जिससे कि हमें भी एक ऊर्जा मिले आगे काम करने के लिए। बाकी आपको हमारी वीडियोज अच्छी लगी होंगी और अगर आपको अच्छी लग रही हैं तो कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर सूचित करें, और यदि आपको कोई समस्या है तो आप हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। नीचे जो आपका डिस्क्रिप्शन है उसमें एक लिंक डाला गया है जिसमें Telegram Channel को आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पर आपको mostly video sorry mostly PDF जो हैं आपके कंटेंट जो राजस्थान और इंडियन जीके से संबंधित है वो डाला गया है। चलिए दोस्तों, इसी के साथ मैं विदा चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।